अगर कोई बहुत जरूरी कमेंटों फटा फट कर लो फिर हम क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है? हेलो, नमस्कार दोस्तों, क्लास जो है, अभी बताओ, अभी इतनी देर से जो मैं बोल रहा था, वो सुनाई दिया या अब क्लास अब लाइब हुई है, मुझे लगा क्लास लाइब हो चुकी है, मैं तो बासन दे दिया 10-15 मट कर दब से, बताइए, नमस्कार दोस्तों, मैंने कुछ इंफोर्मेशन दे थी, वो मिल गएगा, सुनाई दे गएगा, अब हुई है, लाइब क्लास, पता नहीं है, मुझे लगा शायद लाइब हो चुकी है, अच्छा अब लाइब हुई है, तो मुझे जो मिना बासन दिया था, मुझे दौरा देना पड़ेगा, न मैं यह कह रहा था, कि भाई, बिल्डिंग मेटेरियल अभी सब्जेक्ट चल रहा है, गुपतन गुपता स्रीज है, गुपता जी सूपर हिट, इसमें एक एक करके सभी सब्जेक्ट को हम कवर करेंगे, यह हमारा सेकेड लक्टर है, इसके लावा एक लास और होती है, दिन म रिजनेंगी क्लास अल रही है, इसके लावा दो क्लास और होने वाली है, इसी वीक के अंधर में वो बिल इन गुपता ostr और सिविल इंगर उगी, इसमें ठाइम लगेगा वो жनेंध और सार चाहते हैं, तो बिल सकते हैं यहां जल्दी कोर्स करना है, आप पाण्डे आज आपका पहला सवाल है question number 21 चलिए बताए करेक्टर आंसर क्या होगा question number 21 आपके screen पर है crushing strength of a good building stone should be more than good building stone के लिए crushing strength कम से कम कितनी होनी चाहिए कम से कम जो crushing strength है वो hundred MPa है इससे कम नहीं हो सकते यानि कि should be more than कितना होना चाहिए यह हमने कल भी देखा था जब मैं आपको good building stones के बारे में जब आपको क्या कर रहा था बता रहा था हाँ 12 बजे soil की class होती है कल भी हुई थी और आज भी होगी ठीक है good building stone की खास बात होती है good building stone में एक सवाल तो आता है कि आपकी minimum crushing strength कितनी हो सकती है तो यह बिल्कूल सही है इसके अलावा minimum crushing strength के अलावा एक वेबसाइट और एप्लिकेशन में मिलेगा स्टेडी भी सिविलवडी के नाम से एप्लिकेशन और वेबसाइट है ठीक है बाकी अब बाद में बात करेंगे भी पढ़ाई कर लो ठीक है तो आपको एक सवाल तो यह आ तकना है कि हमसे क्रिशिंग स्टन्स पूर सकता है रेट लिमिट होती है वह 10% की होती है इससे उपर जाते ही आप क्या कर सकते हो आप रिजक्ट कर देते हो किसको स्टों को तो समझना सवाल किस तरह से आप से कर कोई पूछेगा कि परमिसिबल लिमिट क्या है वाटर की वाटर एब्जॉप्शन की गूट बिल्डिंग स्टों को । यह वैसे ही हँख पर भी है ठीक है यह आपको देहां तकना है उसके अलावा एक सवाल आपसे यह भी इद çरकता है क्या हाद्ने से किससे हड़ने सो टसले से हाडमे से सवाल पूछा है जो इस टोन जो सटोन रोड में काम में लिए जाते हैं मित लोड बनाने में काम अलिया किरौम उनमें टॉपने में काममें जाते हैं उनमें सट्रह से ओपर यह रखता है songs 13 सब्सक्राइब सब्सक्राइब और 19 से कम 13 के बीच में अगर है तो क्या होगी मीडियम है और अगर 13 से भी कम होगी तो बोलें कि यह टुफ नहीं है ठीक है इतना मैंने बताए यह समझ में आया के सभी को फिर एक इंपोर्टेंट और कुशन बता देता हूं अभी गुपतन गुपता मैं भी था और आया कोर्स है आपका जो कोर्स है वो मतलब जो कंटेंट जो है वो इंग्लिश में है समझाया है आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में जाएगा इंग्लिश तो वैसे भी नहीं आती तो हिंदी में समझाएंगे सरकारिक मीडियम वाले हैं आर अर भी जेहीं के लिए अलग से भी कोई नहीं है यहीं कोर्स चल रहे हैं इन्हीं में आप पढ़िए आर आर भी केंशी जब आईगी ना तब अलग से क्लास वगरा लगाएंगे अभी यहीं क्लास हैं ठीक है देखिए दूसरी फिर इंपोर्टेंट बात जो मैं कह रहा था कि एक सवाल और पूछा जाता है वो पूछा जाता है इस्टोन की सीजनिंग का कि जो seasoning की जाती है वो seasoning कितने दिन में होती है तो stone की seasoning जो है 6 से लेकर के 12 महीनों में होती है कितने हैं 6 से लेकर के 12 महीनों में ठीक है ना 6 से लेकर के 12 महीनों में stone की seasoning की जाती है ये भी important question है ये question आया हुआ है अब क्योंकि conflict कहा होता है कि एक तो थी stone की सीजणिंग एक और ती टिंबर की सीजणिंग तो इन दोनों में क्या है इन दोनों में क्या है conflict हो जाता है इसलिए जाल तर जलिए बहुत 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 धन्यवाद आप सभी का रिप्लाई करने के लिए अब आजाई दूसरे में ठीक है नेक्स्ट कुशन जो है आपकी स्क्रीन पर यह रहा कुशन नमर 22 जो पीडिएफ है वो आपके फांड वो इसमें एक लगवे बेच जो है उसमें पीडिएफ अटेच कर दी ज इस बार आपका कल्यान हो जाएगा आशिरवाद इस बार आपका हो जाएगा पकी बात मुझे नहीं पता कितने नमबर हैं आपके लेकर मैं कह रहा हूं आपका हो जाएगा चलिए कुशन नमबर 22 इस पेसिफिक ग्रेविटी फोर मोस्ट ऑफ दा बिल्डिंग स्टोन लाइ घंघा के यह कितना हुआ 13 वह ठीक है यह क्या है यह एक बड़ी रेंज है और इबग् цен और बर दमाऊप जो ल Cats कीमित वह से चार1 एक से तरह तहीं तरह से थी दो दो से तीनधक् उतलन के बड़ी लीक्ट कर देगा वाख तो फिर आपको बतनी है यह इन प्लै लीघ इन पॉलेज बीच में मिलेघी इंड में सब्सक्राइल सब्सक्राइब 6,1 जो एप यह तो बड़ी रेंज हो सकती है एक्सक्षेटी वे नुगी 2.65 जनरल वेलु है ठीक है 2.65 इन जनरल वेलु है समझ गए समझ गए अच्छा ये तो बात हुई किसकी इस टोन की सवाल हमसे एक और पूछा जाता है किसका सीमेंट का जो की पूछा भी गया है आप बता देंगे फटापर से मुझे पूरा विश्वात है बताईए सीमेंट के लिए हम स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो कितनी लेकर के चलते हैं बताईए specific gravity की unit जो होती unit कितनी है हम जो है ले करके चलते हैं ये भी बताइए जितनी भी चीज़े मैं आपको बोल रहा हूं बता रहा हूं mostly मैं वहीं बताऊंगो जो आप से question आरक होंगे या वहीं से पूछा जाते होंगे और ऐसा ऐसी बाते नहीं बताई जाएंगी जो कि आपको confusion create करें या एक्जाम में आती ही ना हो फालतु का ज्यान नहीं देंगे आता भी नहीं ज्यादा कम नहीं आता है अपने को ठीक है तो 3.15 जो है यह value होती है चलिए अब यह भी बताईए कि जब हम specific gravity calculate करते है किसके cement की तो इसके लिए कौन सा apparatus है कौन सा यंत्र है वो जो काम में लिया जाता यह भी बताईए फटा फट बताईए कि ड्राफ्टमेंड की अलग से बीपी सिंग की क्लास नहीं लगवा पाएंगे माफ करना इस पेसिफिक ग्रेविटी की कोई भी यूनिट नहीं होती है यह एक यूनिट लेस quantity है यूनिट लेस quantity है ठीक है आगे तो इसका इसका जो यंत्र होता है की स्पेसिकेृष करते हैं तो कौन सा होता है स्यमेंट की स्पेसिफिक ग्रेविटी का पूजा चौदरी जी जो है drying वह एड़ने को देखने का आप पक्नो मीटर के अंदर सिमेंट की स्पेसिक क्रिवीटी कैसे क्या करोगे बेटा कैसे क्या क्या करोगी है कि पिकनो मीटर में क्या करते हैं सोईल कि मिट्टी तो कि अचछे लेक्टरियर फ्लास्क आथ न तो जितनी वाला काम में लेतें इसमें ठीक है चलिए। आगे चलते हैं कविशन 23 बताइए। इस पालिंग हैमर किसमें काम में लेए जाता है बताइए। सबसे पहले तो यह समझना कि आमने अभी लास्ट क्लास हम ने बात की थी हम ने यह आता कि इस टोंगर की की जाती है B Christmas करने के बाद प्लस करते बहुत बड़ा स्टो इ Rank described या तो tiny just One of that नहीं होगा तो आपका अमर्फिक कुण होगा में। क 123 कि अम डहीं काम में लेटें act करने तर्सक्राइप लगलग क्या होते हैं आपके सब निकाल को की जाता है तो उसकी क्या की जाती चेंक करने कि अच्छे तरीके सहनु करना मोटा मोटा乾 खकरन तो क्या क्या हमें जाता है अगर बोलता है कि आपको सिंपल करना है तो उसके लिए आप मैलेट हम या मेश हमर नृ जा सकते हो क्या या क्या या ओस्वाल नर्फ ड्रेसिंग लिए दरीसिंग बोले तो पहले कर दो ले सकते हैं नहीं हम आप वहां से यह रियल नहीं है यह तो गुप्ता की ए pantika होई है यह तो मैं आपको बताबर कैसां होता है तो स्पाइलिंग हेमर आगे वाले बाला होता है विर होता है ठीक है मैश ہमर के अगर बात करें लिए नोज एंसमूड है में काम में लिए जता है जो की जो सक्राइब फास देखते हुह एक रहता है में और आगे और इस आग और है वैसा होता है ठीक है चलिए question number 24 आपकी screen पर cross cut saw is used for cross cut saw जो है वो कहां काम में ली जाती है cross cut saw जो है वो कहां काम में ली जाती है बताइए बताइए cross cut saw जो है ये कहां काम में ली जाती है ये question exam में पूछा हुआ है इसलिए ध्यान रगना cross cut saw का कहां यूज किया जाता है बताइए option number B बता रहे है option number हिंदी में नहीं पता कि hammer को उन्हों hammer का नाम कहता है मैंने बताएँ ना इतना नहीं पता है आपके पास में दो तरह के stone होते हैं क्या होता है थो तरह के stone एक होता हिए Evan अगर आप से question पूछा जाता है बहिया आप मुझे यह बताइए soft stone के लिए क्या काम में लेते हैं soft stone जो होता है इस soft stone के लिए काम में लिए जाता हिना hand saw ari kij होती ना पुलकुल सही है लेकिन अगर कोई बोलेगा कटिंग लार्ज ब्लॉक ऑफ स्टोन अगर लार्ज ब्लॉक ऑफ स्टोन इसकी कटिंग करनी है तो इसकी कटिंग के लिए क्या काम लेते हैं तो इसके लिए काम लेते हैं फ्रेम वाली जो सो होती है वो काम लिए फ्रेम वाली आर तो मेलेट हो सकता है या फिर आपके कौन सा हो सकता है मैश हैमर हो सकता है मैलर हो सकता है यह हो सकते हैं तो यह चारो के चारो जो तोड़ा सा मैं आपको चल चितर बता देता हूं इसका जिससे कि आपको समझ में थोड़ा सा जाए जो आपके हेंड सो होती है हां से जिस्वें चलाया जाता होगा आपने देखा होगा जो आपके क्या होती है किलेके सोफ्ट सो काटकरने के लिए लकड़ी को कातने वाली सीधे से होती है यह इसा हृद कर्ण सो हैसा होती है ताइम यह बड़े-बड़े पत्थर उनको उठाके एक जगे से दूसरे के रखने के काम में आती है जब यह कट्रिंग का काम चल रहा होता है तो यह भी आपको याद रखना है चलिए कोशन नमर 25 आपके स्क्रीन पर बताई करेक्टर आंजर क्या होगा कि कुशन नमर 25 समझ में आ रहा है अरे हथोड़ा तो ना लाइक हो हथोड़ा तो हम किसको बोल रहे हैं मर को बोले अब हथोड़े के भी नाम है ना उसमें स्पालिंग है मैश है मर है उनके क्या नाम होता है क्या इसलिए थोड़ा किसको बोलते हैं कि वैसे एक बात बता हुआ आपको काम की जब काम की बाते चल रही हो ना तो काम की बातों में काम की चीज़े ढूड़ा करो काम की बातों में काम की चीज़े ढूड़ा करो काम की बातों में कुछ नहीं रखा है बात में समझ में आता है जब गड़ बढ़ हो जाते हैं समय निकल जाता पाद में संखने में इसलिए थोड़ा ट्राइग किया करो कि द्रूदर की बातना हो भी सेपड किया कंसिस्ट करती है सेप बुड के बारे माँ बताईए देखिए अगर मैं आपको थोड़ा हलका फुलका structure के बारे में बताऊं कि आपके जो तिंबर वगरा जो होते हैं आपने दिखा होगा उनके structure के बादे बादे आपने classes लिए तो आपने दिखा होगा कि system क्या होता है कि एक central portion होता है central portion होता है ठीक है वह जो 따라も नोला ता पोड़ का उसे हम कहते हैं उसे हम कहते हैं क्या पिद क्या कहते पिद्म और पिद्म के चारो तरफ वाला जो हिस्सा होता है ठीक है जहाँ पर in-r gator connects वहाँ भी दिखते हैं आपको वह क्या होता है हडिया एंड उसके बाद में आपकि और अदो इस फैन्दी बैसा है थे यहां पर की अद एब देगा हर्ट भुड के बाद हाथ क्या होता है यह च्किळा रही है और इस सेप बुड के बाद में क्या होता है इसके बाद में आपके क्या होता है कि इसके बाहर फिल रिंक्स बनी हुई होती है जहां पर आपके क्या होती है बार्क वगेरा जो होती है Cambium layer वगर होती है तो पहले Cambium layer होगी और उसके बाद में क्या होगी बार्क होगी अब यह जो बार्क है यानि कि आप समझ सकते हैं जो च्छाल होती पेड़ की अब यह बार्क जो होती है एक inner बार्क होती है और एक outer बार्क होती है ठीक है तो यह इस तरह का structure होता हलका फुरका आपने यह समझा अब यानि यहां से समझ में आया किया सेप वुड़ जो होता है ना सेप वुड़ यह किस के बीच में हो सकता है वह यह होगा किसके बीच में एक तो हर्ट वुड़ क्या है हर्ट वुड़ हो और एक है Cambium layer है ना तो यानि कि option number B हमारा क्या हो जाएगा correct हो लेकी करणा है का अब इसको फोड़ा सा और समझते हैं वाहिक थोड़ा फोड़ा सथिक ठक लेकर समझतें देखिये क्या बताया है मैं ने Ianii केम लेंगें होती है के ऊपर क्या होता यह समिनर बार्क और आउटर बार्क कहते हैं इसमें दो तरह की रिंगे होती है इस कोमStiin योगोंत के वारे मिदेशसि नियुकति यह किसे बारए को में इसके इसमें कौन सी है एक जो हमें इसकी किसके बारे मताती है इस तरह से जो आपके बनी हुई होती है यह वाली ठीक है न scrub में छो है यह कहलाती है तो यह च्छार्प रहे या किसका किसी भी लॉट करेंगे तो लॉग में जो है यह माइक्रली इस्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है किसी को कोई समस्य हो तो बोलो फिर में यहां से एक इंपोर्टेंट चीज जो है वह मैं बता रहा हूं जो की परिक्षा में आप से पूछी जा सकती है अगर इतना हो गया तो बोलिये यस फिर मैं आपको चीज़ बताता हूं कि बोलिये कि चलिए देखो अब पॉइंट जो बता रहा हूं घ्यान से समझना अगर आपको कोई बोलता है कि बताइए रिजिडिटी जो होते हैं रिजिडिटी इस पूरे की पूरे लॉक कि अगर हम बात करें इसमें जितनी भी मैंने चीज़ बताएं उनमें से रिजिडिटी की बात क करें कौन देता है तो रिजिडिटी और डियूरेबिलिटी देने का काम कौन करता है हर्ट वुड हर्ट वुड हमें रिजिडिटी देता है और हमें क्या देता है डियूरेबिलिटी देता है अगर कोई पूछे कि इस पूरे के पूरे स्टक्चर में जो मैंने बताए इसमे उसने कॉर्टेक्स क्या है इसमें ये जो कॉर्टेक्स है वो कॉर्टेक्स क्या है इन में से कौन है जिसको हम कॉर्टेक्स बोल सकते हैं ध्यान जो आउटर बार्क होता है इस आउटर बार्क को ही कॉर्टेक्स भी बोलते हैं अगर आपको गुमा करके दिया जाए तो ये भी आपको पता होना चाहिए ठीक है चलिए बहुत बढ़िया तो दो तीन चीज़ थी जो वह भी मैं आपको बता दी अब बताईए आप यह विच आफ फॉलोइंग ट्रीज यिल्ड हार्ड वुड इनमें कौन से पेड हैं जो हमें हार्ड वुड देते हैं देखिए अगर आपको डिफेक्ट में समझ से आए न कि आपके टिंबर जो होता है इस टिंबर के डिफेक्ट जो है उन बहुत बड़ा कन्फूजन है तो उन में से एक बहुत बड़ा कन्फूजन तो अभी क्लियर हो जाएगा कि डिफेक्ट जो है उनका क्लासिफिकेशन प्रकार का है क्लासिफिकेशन में इस पेशली शमासे होती है तो नहीं रहेगी बताई करक्ट आंतर क्या जाएगा कि आप से पूछा गया है इन मेंसे जो वुड़ है वह हाड़ वुड़ जो है वह हाड़ वुड़ कौन सी है देखिए अगर हम वुड़ की बात करते हैं इस किसाता करें तो हमारे पास जो ट्री है कि वह मौट्टे त Aur पर दो भागों में हम बाट लेते हैं इन में फांट पेहला कुक्रों और औरगम अर्म करतें में और अगर्व मत कर सवाओं की नãoल वह होते जिनेंडु मैं अगर बात करें घ्रोव की तो इनकी घ्रोव केसी حती है लंबाई में रूल एक्वान की तरफ होती और इन्वर्ड होतीय अंदर की तरफ ठीक है जैसे कि आपका का पेड एंबो ठीक है और आपके जो एक्षेनेश होतेजेंस हुनके नदर क्या हुता है इनकी आुट वार्ड गोंती है अंअ मतलब बाहर की तरफ मला अगर या बढ़ रहे हैं तो भार की यह फैलेंगे जैसे बर्गज का पेड़ आप कह सकते हो है ना जब कि बांस का पेड़ गया लंबा बढ़ता है उसमें क्या होती है ग्रोथ होती है बहुत बढ़िया अगर हम एक एंडो और एक्जो इन दोनों की बात करें हमारे काम का कौन से हम यह कहते हैं क्या प्रोपर्टी के लिए लकडी मिलती है हमारे काम के इंजिनिंग वर्क के लिए मिलती है वह एक्जो जीने से ज्यादा अच्छी मिलती है इसलिए एक्जो जीने जो है हमारे काम का है ठीक है अब एक्जो जीनिस को भी हमने दो बागों में बाट लिया है कितने बागों में कितने भागों में दो भागों में एक तो कुनी फायर में ठीक है ना कुनी फायर बांटा हुआ है कुनी फायर कौन से होते हैं ऐसे पेड ठीक है ना ऐसे पेड आपने देखा होगा पेड आपने बहुत जाजे गुमने गए होंगे तो बहुत सारे पेड होते हैं इस तरह से ठ पत्ता आपने देखा होगा ठीक है तो अब यह क्लासिफिकेशन आप समझना क्या हुआ कि पेड़ थे उन पेड़ों को दो बागों बता हो गाषवी बागों बताइब कोवर सहां क्या पतिया होता उनकीया कैसी चुप के नकी पत्तिया होती है आगर आप बर्फीली किसी जगे पर गेर हो ओग घूमने जगो आ अपने देखाएéo ऑगा देवदार के पेड़ों में आपने दोटेके हैं रेश्ची पत्ति सब्सक्देशन के बूंकरण के कि softwood कौन-कौन से होती हैं आपके चीर हो गया देवदार हो गया पाइन हो गया है ना यह सभी है अगर hardwood के बात करने तो आपके बबूल हो गया ओक हो गया साल टीक सीसम यह सभी किसमे आते हैं hardwood में आते हैं अगर हम बात करते हैं थोड़ा classification में भी थोड़ा अगर difference की बात करें तो softwood or hardwood में सबसे basic जो आपका difference होता है जहां से सवाल पूछा जाता है वह पूछा जाता है कि जो annular rings होती है जो हमें किसके बारे मताती है एस के बारे में वह आपकी softwood के अगर आपको अलग अलग दिखाई देती है एकदम अगर आप देखोगे तो अलग अलग आपको दिखाई देखे लेकिन अगर आप हाड़बूर में दोखोगे इंडिस्टिक्ट है यानी कि यह बिल्कुल एकदम मिक्स होती है इसको आप देख नहीं पाते हैं अच्छे से आप क्या कर सकते हो एक लिए यह अलग है यह अलग है टीक है ना हिस्टिक्ट और इनिस्टिक्ट नहीं मतलब होता है अगर हम बात करते हैं इनका लोग होती है और इनकी इन डिस्रिक्टर हो विए भबी संध्र आया हुना तो यहां से सवाल एक सबस् 테षा और हाड के इसके पूछे आया हुआ है इसके लावा आपसे पूछा गया था फायर के बारे में तो चार-पां सवाल जो है इस टेबल से यहां से आई हुए यह भी आपको पता रहने चाहिए चलिए कुशन नमबर 27 आपके स्क्रीन पर बताए करेक्ट आदर क्या होगा बताए है यह मांशू बता रहे हैं ट्रिक से भी याद कर सकते हो एंडो जो है एंडो को मतलब इन्वाड अंदर की ओर ग्रोथ हो रही हो एक्जो का मतलब कर जाता है एक्जिट यानि कि बाहर की ओर बाहर क और जिनकी ग्रोथ होती बहुत बढ़िया हाँ ऐसे अगर आपके पास कोई नौलेज वाली चीज हो तो शेयर किया करो कि चलिए ऑप्शन नमबर सी बता रहे हैं देखिए कुशन में आपसे पुछाए कि रेडियल स्प्लिट विच आर वाइडर ऑन दा आउटसाइड ऑफ दा लॉग एंड नेरोर्व तोवर्ड दा पित देखिए उन्हाने बोला है आपसे कि आउटसाइड जो है ना आउटसाइड वाइडर है इसका मतलब क्या हो जाएगा कि बाहर की तरफ क्या है बड़े क्रेक्स है ना बाहर की तरफ बड़े क्रेक्स है ठ स्टार के बारे में कैसे याद रहेगा इसका भी समझ लेना इस्टार के अगर आप बात करते हो तो आस्मान में चमकते हैं वाहर की तरस श्टार चमकते वोगा आस्मान में आस्मान में भार श्टार चमकते हो दिखाई देते हैं और इस्टार बनाते हो तो वाहर tuh हम एसा तरह में अगर तो बहार जो है यह बहार क्या होते हैं वाइडर होते हैं यानि कि चोड़ाई जो है बहार की तरफ ज्यादा होती है अंदर की तरफ कम होती है ठीक है एक होता हर्ट की ऑफ no hai ऊंट हुलों किके ना तो हर्ट में क्या है अब हाई दिल तूटता is दिल तूटता अंधर से चुटता सपरवाल हाले एक तो या घूऍकित की बात कर शाफ़िका अंदर जो है अंदर जो है अंदर जो है कब मोटाई होगी कि इस वाइडरने इसके लावा सभी को बताने वालों क hetधा किक बहुत बड़ा कंफूज है कि इसमें जो अपको समझने के लिए समझना पड़ेगा डेफब कितने कितने प्रकार के होते हैं डिफेक्ट कितने प्रकार के होते हैं देखो मोस्ट लिए अगर हम बात करते हैं पढ़ने के इसाफ से समझने के इसाफ से डिफेक्ट का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है डिफेक्ट का क्लासिफिकेशन सबसे पहला क्लासिफिकेशन है डिफेक्ट ड्यू-टी नेच्वर फॉर्सेज के एक तो वह डीफेक्त जो की नेच्वर्सईस की वज़े से डवलप हुए हैं फंघी जो होती है रो इन्सेट की वज़े से एक ओज वे वे वज़े इन्सेक्ट की वज़े से लिए सबसे पहला जो आपका बेसिक तो आता है डिफेक्ट वाता है नौट जो है सबसे पहला डिफेक्ट आपको देखने को मिलता है इसके अगर आप देखें जब इसकी ग्रोथ हो रही होती जब बड़ा हो रहा होता है और नेचुरल फोर्सेश का मतलब हो गया आंधी तूफान बगयरा बार आजाती बार रिशाद आती सुनाम या देती यह नेचुरल डिजास्टर है ना इनकी विजह से अगर कोई क्या हु बढ़ती नहीं है लेकिन लाइव नोट में का सकती बढ़ भी सकती है इस टार्टिंग में कम होती है आपने देखा हो कि आप देने की जाते हैं तो तो बीच में आपको ऐसे काले-काले निशान दिखाए हो देते हैं ऐसा लगता है यहां से क्या है कच्छा है या कोई या खा गया हो या जल गया हो आजीब से निशान देगा आपको अजीब से लगता की सब्सक्रम मिद्धाट वहीं और बडिया से क्या हुआ एक बड़ा तूफान आया तूफान या आंधी बगेर आई और उसके विज़े से पेड क्या हो गए जुग गया वह इतना जुग गया कि आने वाले टाइम पर वह सीधा रहा तो इसकी स्ट्रक्चर जो है स्ट्रक्चर में क्या होगा बदलाव हो बूर्णा को सब्सक्राइब ग्रोरफ आप फिर लुग से लुर इस एक होती है तो यहां पर क्या होता है इसकी जो rings होती है वहाँ पर cracks वगएरा यह split हो जाता है उसके जो टेफेक्ट जनरिटर रहा होता है शेक होते हैं इसमें सबसे पहला होता है star shake जैसा कि मैंने का start shake के अंदर क्या होता है कि जो इसके जो cracks है यह split जो है वो cracks कहां से start होते हैं यह start होते हैं आपके bark से और अंदर की तरफ गई कॉइंट इम्पोर्टेट पोईंट हैं युद ओलकेम भिए युद्यानना इसके लवा जो दूसरा होता है हमारा वो होता है आपके स्टार के बाद में आता है कप या रिंग कप और रिंग के बारे में को समझना कप और रिंग के अंदर क्या होता है कि आपके जो एनुलर रिंग होती है वो पेटिकुलर किसी एक रिंग पर ही आपको देखने को मिलेगा सभी रिंग पर देखने को नह विज बीच में जो रिंग है उन रिंग पर क्या हो गए गए क्रेफ डवलप हो गए इस तरह से यह कप है जब यह कप मिल जाते हैं एक साथ मिल जाते हैं किसी एक लाइन पर तो वह फूरी की पूरी एंडॉर रिंग को कि खा जाए या रहो में जाते हैं इसके लावा हमने क्या पढ़ा कि भाइच सब्सक्राइब किसमें देखने जाते हैं गरेता हैं फिन झाल मोड़ जो बति है इसा एक अस यह भूण देख देख लगे जाता है क्यों निकल जाता है क्योंकि उसकी एपनॉर्मर गिरोथ हो जाती है तो उसको बोलते रिंग ऑल ठीक है इसके अलावा एक होता है फॉक्सीनेस यह फॉक्सीनेस को होता है जब आपकी टिमबर यल्लो या फिर कैसे हो जाए रडिस कलर की ह सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब करें वेंटिलेशन दोफ़ोधिक वगर्न की कमी कि वजए आज़ तो सवाल में वेंटिलेशन उनकी तो कि वहाँ पर क्या होता है फॉक्षिनेस होता है क्या करें थे सोम दोभी कि बात करने हैं हम बात कर रहें किस की तो जब हम बात करेंगे करें ड्राइब ऑम्हीला की वारे मैं है लग टॉपिक हो जाता रख खुए सी क्लासिफिकेटिकेशन है जो है आपके फैलिंग कर दी जाये किसकी ट्रीज की है ना या फिर हैवी विंड चल रही हो उसके यंगर एज में तो उसकी विज़े से क्या हो जाती है पेड वगेरा में क्या हो जाता है डिफेक्ट जैने रुजआगा उसे अप सैट कहते हैं पेड के अंदर क्या होगा लगाया वह मुड़ गया मुड़ जाता है ना ट्विस्टिंग आ जाता है फोर्स वैसा जनरेट हो जाता है इसमें अपसाइट में चलिए मुव तुदा नेक्स्ट कुशन आपका यही कुशन है जो मैंना भी आपको बताया सैम रिपीट कुशन हो रहा है कुशन क्ट्रारा दॉक किया, वहां हो गया हाड हो गया उस स्कीस में ठीक है ना क्या पूच आगया विचन रखाया है उनहें डाने इस अ much progress charms में गड़बड है यहां पर हाड है यहाड है यहां और सॉफ्ट का कॉंबिनेशन है चेक करना एक बार बताना कुशन सही है क्या है जाट टाइपिंग में गड़बड कर दिये बतानल लिवर दो बताओ जल्ली बताओ सही है क्या कुछ गरबड है इसमें शाहिद कुछन सही है ऑप्शन गलत है ना ऑप्शन गलत लिखा हुआ है वहाँ पर दौनों सॉफ्ट ही पूछे यहां तो आंसर फिर क्या हो जाएगा आंसर बदल जाएगा आंसर फिर दी होगा वहीं तो मैं सोचा हूं आंसर लिख रखा साल और ठीक ठीक है पूछ सॉफ्ट रहा है तो कुछना कुछ तो गट बढ़ ही और साफ साफ यहां भी लिखा हुआ है कि चीर और देवदार जो है आपके वह तो हैं सॉफ्ट के एक्जम्पल साल और टीक इसके हाड़ के एक्जम्पल है ना ठीक है तो यहां पर मैं PDF जब मैंने का भी था कि यह सॉफ्ट के एक्जम्पल ठीक है ठीक है हाँ यह इसको साही कर ले ठीक है तो अभी यह सेम चीज में आपको थोड़ी दिर पहले बताए भी थी चलिए कोशन नमबर 29 आपकी स्क्रीन पर बताईए कोशन नमबर 29 करेक्ट आंसर बताईए क्या होगा जवाब चाहती है बताईए कि अब यह कोशन तो आप आराम से कर सकते हो है ना कि पीडिएफ का मिलेगी श्रीपकमार जी पूच रहे हैं बताओ पीडिएफ का मिलती है कि इस पोर्स बनानी है यानि कि स्पोर्स की लकडिया बनानी है कि सब्सक्राइब बनाते हैं कि स्पोर्स से बनती है मलबरी से मलबरी जो है इस मलबरी से बनाई जाती है तो आपशन आपका क्या होगा ऑप्शन नमर ए इसके लाबा और भी इंपोर्टेंट कुछ है उनके पारे में पता होना चाहिए जैसे कि बबुल बबुल की पता है न इसके रावा फेंबू को मां इसका काम सब्सक्राइब लावा यह इसका काम कहां लेते हैं ब्लींग का प्रिवागरा बनाने हो वहाँ पर वहाँ पर जीर फार्मिंग जो को फ्रेज वींडों सब्सक्राइब बिस्त जरूर को बनाने हो विक्त का ना STOP कुछ बनाना चैश्ट बनाने के का मिलाई सकतें यह कैनल होते हैं and elastic property ठीक caution बहुत च्रोण होता है इनको हाइडा इस है पहता है है उसकेली बनाना चाहिव किस बनाएगा सी संग से वाइट आट का अटेक इस पर नहीं होता है कोई आफेक्ट नहीं पढ़ता है ना वाइट अटेख नहीं करती इसकी ओपर इसलिए हाउस कंस्रक्षिन में फ्लोरिंग में सुपर विजनवर्क में बहुत अच्छा क्या नहीं है काम में लिया जाता ध्यार रखना तो यह यह व हुआ है डिज इसक वर्ड पूछ रहा है कहके इसका फोल्डिंग जो होती है इसका जो में चैनल यह ऊब kalo जो होता है के युई और वEr्टिकल उन्हेकर निग्ग काम में लिए यह जाते हैं इस बताइए उन्हें क्या चांब जाता है कि हे जाता है आज अगर अगर ऐसी चीज़ें नहीं पता है आपको vem belong them in power का फोल्डिंग क्या होती है सेंट्रिंग क्या होती है फ़र्म वर्क क्या होता है है ना तो आप इसके लिए यूटुप पर सच कर सकते construction technology ना सट्रडी विए सिल्वाची तो आपको सारे के सारे लेक्टर ओपन हो जाएंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से अच्छी तरीके से कर सकते हैं इसकी पॉलिशिंग वगएरा कर सकते हैं सत्य बचन बिल्कुल सही बात है इसकी पॉलिशिंग वगएरा जो होती है बहुत बढ़िया तरीके से की जा सकती है और इसका आप कहां काम में ले सकते हो डेकोरेशन वगेरा के लिए या फिर अच्छी जगे पर आप इसको काम में ले सकते हो तो option number A जो है इसका के A और B दोनों को दोनों सही है उसका correct explanation है सही है सी सम जो है decorative work वगेरा के लिए आप काम में ले सकते हो good work में या high class furniture बनाना है high class furniture में काम में ले सकते हो क्यों क्योंकि यह strong होता tough होता है durable होता है ठीक है और finishing बहुत अच्छी provide की जाती है तो high class furniture में decorative work में carving work में इनमें इसका क्या किया जाता है use किया जाता है जैसा कि मैंने कहा था high class furniture में decorative work में और carving work में इसका यूज किया जाता है कुछन नमर 31 दा डिजीज ऑफ ड्राइड इंटिंबर इसको बाइब आ चुका है कुछन दूसरा डिफेक्ट का अभी हमने डिफेक्ट का कुछन कौन सा देखा था हमने देखा था कि नेचूरल फोर्से से कौन से डिफेक्ट आते हैं अब आप से बताइए राइछ जाता है राइंठ ने का कारण क्या है कि अब इया पास्या cinco यह को ने चूर्ण से लिए जा रहा है अब आप से पूछा जा रहा है फंकी विचल्कन और Sakyapath will होता है कौन सा ड्राई रॉट तो ड्राई रॉट जो आता है बेसिकली वह इसलिए आता है क्योंकि वहाँ पर क्या होता है प्रॉपर वेंटिलेशन जो है वह नहीं मिल पाता है तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा प्रॉपर वेंटिलेशन ना होने के वज़े से अगर यही कि ठीक है कि अगर आपको option में ये भी मिलता ना कि लैक ओफ ventilation and sunlight तो और भी और भी अच्छा होता और भी अच्छा उप्शन रहता तो sunlight और आपके ventilation दोनों की कमी के विज़े से आपके क्या होता है ड्राइ रोट होता है अब इसको थोड़ा देटेल में समझ लेते के फंगी की विज़े से जो है कौन-कौन से अबसुएंब नहीं तरह में पहरा हम को बताया था आपको सबस्क्राइब को समझना सत्क्राइ死 जब वह स्टोर और उसका खाना है जो होती है वह कंटेंड नहीं करता है किसी भी food material को ध्यान अगर कोई खाता है से पुबड को हार्म करेंगा तो आपके इस पहले ब्लू स्टेंड ब्लू स्टेंड जो होता है वह जब आपके इस इस पहले को खाएगा उसकी विज़े सेल वाल होँग सेवेक्टता हम सेप्ट से हो तो अगर वह खांग ready-dum डोरव होता है इस होगा काका ने किया करेगा जब फंगी क्या करेगा लक्डी को खाएगा लकडी को खाएगा तो दिरि के हो गागा वहथा अग्णा लाइल तो क्यों कि आपके वूढ़ता करें वूड को देश्ट्रएं करता है यहाँ पर क्या होता होता है सबसे पहला को डाय और उसका उनत hakkानों को सटमनों की मैं निकल टो उ एक उनता है ब्राउन ब्राउं का होती जब करूसरी चुन पूरा भूर असंपाऊंट रूरिया से कंजूम करें लांग होते है हम लुब होता है जब आपके नहीं हर्ट जो होता है जो हट वह एक्सपोज पूरा पूर पूरा ओपन की हाइँ हर्ट जो है हर्ट आपको खुली को बाहर से देखने को लग जाए तो एकमोसे पेल जाते हैं उसके वीज़े से हर्ट रॉट जो है देखने को मिलता है यह जब आपका वुड का हर्ट वाला पॉर्शन क्या हो जाएगा ओपन टुए इसके लावा आते हैं को वेट रॉट यह बेसिकली क्या हो जाता है जब आपके क्या होता है अल्टरनेट वेट और ड्राइंग का किस ज जाते हैं दोनों के दोनों ठीक है हां इस्टेन का मतलब होता है जाग दब्विज होते हैं ना चिट्टे पड़ जाते हैं वो लकडी में ड्राइब और आपके वेट जानक नहीं यह बहुत जाता अग्जाम पुछाते हैं तो जो कोई बोल रहा था भी के डिफेक्ट को ले प्लाइबुट के अगरें बनाने की बात करें तो प्लाइबुट को बेसिकली हम हाड्वूड और सौफ्ट वूड दोनों से मना सकते हैं किसी भी प्रकार की बूट से मना सकते हैं कोई समस्या नहीं है इसमें पतली-पतली आपको कह लेनी पड़ेगी शीट लेनी होगी एक शीट को आप रखेंगे उसके परपेंडिकुलर दूसरी शीट रखेंगे उसके परपेंडिकुलर तीसरी तो एक दूसरे के उपर परपेंडिकुलर अरेंजमेंट में और नमबर्स में क्या रखा जाता है और नमबर्स में आपके प्लाइबुट की जो शीट होती है उ आपकी आपकी जो स्ट्रंथ है ना वह स्ट्रंथ बहुत बड़ा कार्म समझी है कि यह तो प्लाइब बीट की बात तो तो आपको इस्ट्रेंट क्या मिलती है जिए अलोंग जाते हो ग्रेंज के आलोंग जाओ गए तब आपको बढ़िया जो है बढ़िया इसटन्थ के आपको देखने र áपने कब बनाया जाता है तो कम से कम आपको तीन लिएर बनानी होगी इसके अलावा ध्यान रखना इसमें क्या होता है प्रेशन वापलाई किया तो प्रेशर के साथ में ठीक है लेकिन यह प्रेशर जो होता है अगर हम बात करते हैं यह है लेकिन गख़लोग प्रेशर काम भी आपको देखने को मिल सकती है अगर वो प्रेशर की बात करेगा तो ठीक है ना तो प्रेशन के साथ में इसको चिपकाई जाता है ग्लू के साथ में कुशन नमबर थर्टी थी करेक्ट आंसर देखिए अभी अमने समझा है उसी किसाब तो देखा इन विच आप फॉलॉइंग डारेक्शन दा इस्ट्रेट ऑफ तिम्बर इस मैक्जीमम पैरल मिलती है तो स्ट्रंथ की बात करें कि स्ट्रंथ कहां मिलेगी पैरलल में और मिनिमम मिनिमम कहां होगी पर्पेंडिकुलर आप जाओगे तो यहां कौनसी मिलेगी मिनिमम मिलेगी और यहां पर जो पैरलल आप जाओगे तो मैक्जीमम जो स्ट्रंथ है आपको देखने को मि चलिए कुशन नमर 34 में चलते हैं कुशन नमर 34 आपकी स्कीन पर दा मोईसर कंटेंट इन वेल सीजन टिंबर में मोईसर कंटेंट जो है वो कितना होता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट कुशन है खुद यह कुशन कई बार रिपीट हो चुका है इसके अलाबा तीन से चार जाओंगा इसी से संबंदित जो इसके आसपास के एक्जाम में पूछे जाते हैं कि बताइए कुशन है वेल सीजन का यह सीजनिंग से रिलेटेड एक कुश्चन है कि सबसे पहला तो सवाल ही पूछ जाएगा यह कुशन आया हुआ है कि टिंबर की जो सीजनिंग होती है उ 2141 यह इस कोड़े किसका सीजनिंग का अगर आपको सीजनिंग करनी है तो सीजनिंग का यह कोड है आपका लेकिन अगर आपको यह बोला जाए कि आपके अलग-अलग आपके क्या होती है कंडिशन होती है आप यह कह सकते हो कि अलग-अलग टाइप के टिंबर है डिफरेंट कि परसेंटेज मॉइस्टर होना चाहिए यह किस कोड में लिखा हुआ है तो यह लिखा हुआ है आपके आई-एस 287 में आई-एस 287 है और यह है 1903 में वाला कोड है तो अब यह कोड समझ लेना इस 1141 में यह लिखा हुआ है कि करनी है तो परसेंटेज मोस्टर कोंटेंट आपको पर मिसीबल है यह जो होते हैं टी ऐ in actual feeding यह कोडिकल तो सवाल यह होता है कि बात करते हो कितने से कितने तक आपको मुस्ट्रा कंटेंट आका आ सकता है कंतरा विधुर आ सकता है तो लेकिंद्स जब हम लेब में जाते हैं लैब जबं करते हैं यहницं की बात करें तो कंटेंट होता दसे लेख help के 12 वार गर है Agr के वार juicy तो वहां 10-12 परसेंट नहीं मिल पाता है जब आप साइट पर जाके करोगे 15 परसेंट तक ही हो सकता है वैसे तो बोलते हैं 15 से नीचे प्रैक्टिकली वेल्यू नहीं पॉसिबल नहीं है पॉसिबल नहीं 15 से नीचे तो यह पॉइंट आद ना कि 10 से लेकर के 12 परसेंट एक अलग चीज हो जाती है और जब सवाल पूछा जाता है प्रैक्टिकल वाला वह तो अब 15 परसेंट क्यों बोलते हैं कई लोगों को दिमाग में आती है कि एक तरफ आप 15 से नीचे हो नहीं स होती तो बारा परसेंट आंसर जो है वो दिया जाता है यह भी एक्जाम में पूछा हुआ है ठीक है समझ गए अब एक और सब्सक्राइब मैं पूछता हूं आपसे अगर आपसे बोल दिया जाए कि आप आपका मन हुआ कि मैं टिम्बर काम में ले रहा हूं आपने तो इन बना रहे हो क्या बना रहे हो बीम या राफ्टर बना रहे हो बताओ मोस्टर कंटेंट जो है कितने से कितने के बीच में होगा दस से बारा परसेंट तो तब होता है जब आपके पास में क्या हो वेल सीजन टिमबर हो लेब में आपने जा करके लेब में चेक किया कोई आपक है उसके हिसाब सो कुछे जा रहे हैं इस खोड से यहां से पूछा जा रहे हैं इसकी जो टेबल बूर बहुत है इसकोड की जो टेबल राफन पोफ से मैं रिचेंट और कोई बता सकता है कितने से यह हुगा ना साइए आठ से 16% option आ रहा है मेरे पास मैं भी है जालिए मैं के करके नहीं थोड़ा से बता देता हूं आण्सर सही नहीं आरा है मेरे पास में भी वह करके बता देता हूं और काफी लोग दो बता यह नहीं रहें दिआरक न्याद न यह टेबल नंबर न है आप चाहिए तो कोड डाउ वेल्युन होती है इसके लिए गए जो सकती है रहे बारा से लेकर 20 तक ये बारा परसेंट से लेकर 20 परसेंट तक वेरी कर सकती है अब इसमें क्या होते हैं अलग योन जोन जोन तो जोन 3 जोन 4 तो 12 परसेंट 14 परसेंट और आपके कहतना हो सकता है 16 परसेंट 20 इस तरह से वेलू चेंज होती है लेकिन आपसे जोन के अलग लग तरीके से नहीं पूचेगा एक साथ वह पूच लेता है इसलिए आपको तो फिर आप से पूचता है कि डोर और विंडो के लिए क तो तो थिखनेंट 50 से कम है तो दस परसेंट से लेकर के 16 तक किए वेरी करता है कितना 10 से वेडि़ी करता है तो यह तो यह तो यह तो यह 3 data और बी है जो आपको याद करने यह पूचा उपाई आपने भी रिसेंट अभी एक्जाम दियों लास्ट यर तो वहां पर यह कुछे गई थे ना डी ट्रपलेस वी वगएरा कि और उनके एक्जाम हुए थे ना भी इस बार नहीं आया था चाहिए कुश्च चलिए को तर्टी वाइदा ट्रंक ओफ ट्री लेफ्ट आफ्टर कटिंग ओल दा ब्रांचेज इस नो ने लकडि विचेए कि ऐसे लॉक कहते है लॉक और लग आपने देखा भी होगा देखानी क्या ऐसा होता है हो दौक पेडा का म happy गणश्मान आप की लुख मिलेग संवाट्च मिलेग प को सिंब प्रह ed seen standingran अब है लिविंग पेड़ को काता नहीं तो बताई दिया जितनी भी ब्रांचे उती उनको कट करने के बाद में जो बसता है वो होता है यह शूटिंग आप से एक बार आए हुआ है उसकता है फिर से पूछले आप से शूटिंग का मतलब क्या होता है पढ़ने से ऐसा लगेग करने के और रिजट करने के अगर आपके तिंबर की थिक्ने तो से कम हो या 50 mm से कम हो और साथ इसकी विर्थ 15 cm तक ही हो तो उससे क्या कहते हैं बोर्ड कहते हैं जो लकडी के बोर्ड मिलते हैं मार्केट में उनकी थिकनेस क्या होती है से 5 cm तक ही होती है I'm 5 cm से ज्यादा नहीं होती है The age ofantic can be known by examining कि हम कैसे पता कर सकते हैं इसके बारे में में के बारे में आप और के आज़स के बारे में अभी अधिla engineer तो ऋटी है उनको देखोर कर हम बता सकते हैं उनको कि इस पेड हैं इस कितनीukt है ठीक है एक है एक है कि अधिया कर अधिक को देखकर करें बता सकते हैं और आपको मैंने कहा भी था सौन में हार्ड वुड में डिस्ट्ट कभोगी इन डिस्टिक्ट कभो यह कुशन भी आपसे पूछ सकता है साथ साथ मैं जो आपकी ग्रोथ होती है पूंभ सकता है पहले कि यह मैंना आपको इस होगी लग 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 ठीक है प्लाइब इस by bonding together with thin layer of wood in such a way that the angle between grain of any layer to grain of adjacent layer मैंने क्या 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 बनाइ जाती है प्लाइवुड को एक दूश्य को पर पर पेंडिकुलर रखा जाता है 90 डिग्री पर 1.38 से लेकर के 1.9 MPa का उस पर प्रेशर लगा जाता है ग्लू लगा कर वह को चिपका जाता है और नंबर ऑफ लेयर होती है जिन में मिनमम लेयर किने होती है तीन होती है ठीक है चली कोशन नमर थर्टी एट दा प्लाइवुड प्लाइवुड के वारे में आपको पास चार स् स्टेटमेंट से आपको बताना है कोन से सही हो सकता है बताइव कुशन नमर थर्टी एट तो देखो भाई एक एक करके अगर आप स्टेटम पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा के गुड़ इस्टंथ आपके अलोंग दा पैनल ऑनली नहीं सभी के सभी डैक्शन में गुड़ इस्टंथ होती है इसको इसको स्प्लिट किया जाए प्लेन नहीं पैनल पैनल जो बनाए जाते हैं पैनल के बीच में अगर इस्प्लिट हो गया तो पर कामी खतम हो गया इसलिए तो प्रेशन के साथ में गुलू लगा के फिर प्रेशन लगाया जाता है ताकि इस प्लिट नहीं हो सके इसके इसके लावा इंपक्ट रजिस्टंस जो होता है और यह खुद क तो यह आप्शन नमबर जो सी है वो सी हो जाएगा कि ओडिनरी वुड के कंपरिजन में इसकी इंपक्ट रेजिस्टंस क्या होती है अच्छी होती है लेकिन इसकी खुद की बाकी की प्रॉपर्ट्री कंपरिजन में इतनी खास नहीं होती है ठीक है चलिए कोशन नमबर अचीव इन एंड्राइंग और तिम्बर तिम्बर की जब एरड कि जाती है तो पंदरा पर्शन तक ही मुएसर कंटेंट आप कर सकते हो पंदरा से नहीं ले जा सकते है आप सोचो मैं दस परसेंट बारा परसेंट तो पॉसिबल नहीं है प्रैक्टिकल वेल्व 15 परसेंट तक ही possible है तो अब जब 10-12% आपको कोई बोलेगा option के लिए तो 10-12% कहा होती है वो lab में होती है well season timber के लिए होती है ठीक ना लेकिन जब air drying आप करोगे practical basis प्रैक्टिकल में 15% होती है option number B क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा question number आपका 40 है अब यह थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं इसका डेटा जो है यह डेटा आप एड़ कर लेना अपने नोट में यह इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट है क्योंकि e-book में यह एड़ नहीं है और आपको नोट में शायद में भी ना एड़ सीञे क्म से कम 10 कम 10 क्या होती है चुण phase देखनों करो मिलती है यह जह पने जो notes है उस notes में add जरूर कर लेना या जो मैंने ebook दी उसमें भी add कर लेना बाकी ebook में आप क्या है further आपको जो मिलेगे update करके तो उसमें भी इसको add करवा दिया जाएगा ठीक है चली बहुत बहुत धन्यवाद thank you so much आज की जो class है वो आज की class ही खतम होती है